चलो हम सबसे पहले टुन-टुन मौसे के दुकान पर ही चलते हैं क्या हुआ आप रो क्यू रही हैं अरे रे करू तो क्या करू जब से दुकान खोली है एक भी डांडिया नहीं विका यह कितने सुन्दर है अगर तुम्हें इतना ही पॉसंद है तो तुम इने ले सकती हो है क्या सच में पर मुझे डांडिया खेलना नहीं आता है अधिंक टकर टिकर क्यों आप ही हमें डांडिया खेलना सिखाएं अहां यह चीक रहेगा आप हमें डांडिया खेलना सिखाएं फिर देखिए कैसे यह डांडिया पूरे धोलकपुर में मशूर हो जाएगा तो ठीक है बच्चों आज से ही मैं तुम चैरों को डांडिया खेलना सिखाऊंगी पिता जी लगता है सारे डांडिया बिग गए हमारे लिए एक भी नहीं बचाऊंगी सारे खतम नहीं हुए राजकुमरी मेरी तरफ से यह खास डांडिया आपके लिए आपके डांडिया तो पूरे धोलकपुर में मशूर हो गये हैं इस सब के पीछे भीम और उसके दोस्तों का हाथ है महराज देखिए महराज वो सब इसी तरफ आ रहे हैं महराज आप यहां कैसे इंदुमती भी डांडिया खेलना चाहती है सिर्फ इंदुमती ही नहीं महराज अब तो पूरा धोलकपुर एक साथ डांडिया खेलना चाहता है तो फिर ठीक है, हम ढोलकपुर में एक महा डांडिया धमाके का एलान करते हैं, साथ ही उसमें एक डांडिया मुकाबला भी होगा, और जो भी उसे जीतेगा उसे हमारी तरफ से खास इनाम मिलेगा यह इनाम तो मुझे ही मिलेगा, डांडिया धमाका, जितने वाले को माराज खास इनाम देंगे फिर तो हमें भी इस मुकाबले में शामिल होना ही होगा आज का मुकाबला जो भी जीतेगा, उसे यह शानदार सोने की ट्रॉफी दी जाएगी सब लोग अपनी अपनी जगह ले लीजिए और मुकाबला शुरू कीजिए तेलू, पेलू और चेलू? तुम तीनों यहां क्या कर रहे हो? जल्दी से ट्रॉफी उठाओ और भागो आज का यह मुकाबला तो सच में धमाकेदार रहा, पर जीतेगा तो कोई एकी? और आज की विजेता टीम है भीम, राजू, चुटकी और जगू! यहां बीम, बीम, यहां! यहां आपको नाचना पसंद है? तो फिर अब भी खड़े खड़े यह रेडियो अनॉंस्मेंट क्यों सुन रहे हो? भागो और चल्दी से डाउन्स कॉम्पेटिशन के लिए रजिस्टर करो! दो जनों की टीम है भीम, चुटकी की टीम पर कौनसा डांस करेंगी? दांद्या कैसा रहगा? अभी गाउं के उत्सम में भी तो हम सबने कितना बढ़िया दांद्या नाचा था। सब टीम्स या एक साथ माजूद दोस्तों फाइनल राउंड शुरू होने जा रहा है मैं तो कहता हूँ दाली बिलकुल मत बजाना क्यों दालिया क्यों नहीं बजाए क्योंकि तालिया पूरिंग होती है उसकी जगह हूटेंग किजिए आ रही है टीम वाज तुम्हारा पहला डांस है बेस्ट अफ लग हमारा डांस इतना धुमागे दार है कि हमें लग की जरुद है यह नहीं है अपना लग अपने लिए ही संभाल कर रखो तुम्हें उसकी सरूरत पड़ेगी क्या यह कुंग्फु था? क्या यह डांस था? यह कुंग्फु भी था, यह डांस भी था यह था कुंग्फु डांस भीम, चुटकी, गड़बड हो गई क्या हुआ राजू, इतने परिशान क्यों हो? उन्होंने अभी भी बताया कि तुम से पहले टीम तू भी फाइनल में डिसको डांस कर रही है पर अगर हमसे पहले वाली टीम भी डिसको ही करेगी, तो हमारे डांस में कुछ नया नहीं होगा हाँ, और उस अनाउंसर ने कहा था, कुछ नया, कुछ अलग करने के बहुत मांक्स है इसलिए गुंगु डांस टीम को भी बहुत मांक्स मिले है हमें कुछ और सोचना पड़ेगा लेकिन इतनी जल्दी तो हम कोई और डांस तयार भी नहीं कर पाएंगे एक उपाय है, याद है हमने गाओं के उत्सों में डांडिया नाचा था पर अभी डांडिया नहीं कर सकते स्टेप्स और संगीत तो डिसको का है ना हां तो डांडिया को डिसको में मिला दिंगे तो कुछ अलग कुछ नया तयार और डांडिया के डंडे कहां से लाएं बाजार जाने का समय भी नहीं है हमारा नंबर आने वाला है वो तुम मुझ पर छोड़ दो लोड़र खित झाहँ पर विसद्पषैंश त्सकोर 2 रहीं! लमस्टाय है? कि तो कि प्रकाय। धॉर्श १ॉर्थै ॉर्ड़ बाबा हम हर साल दशेरा क्यों मनाते हैं दशेरा श्री राम की सूपर विलन रावन पे जीत की कहानी है इस कहानी के हीरो है प्रभू श्री राम राम कोशल्य मा का प्यारा भरत कैकेई का ध्रुवतारा जूर्यवंश को मिला सहारा शत्रुग्न लखन सुमित्रा नंदन अयोध्या में आए एक दिन महर्शी गुरू विश्वमित्र राम और लक्षमन को मैं अपना शिष्व बनाऊंगा गुमार सवीर बनने की उन्हें में शिक्षा भी दूंगा ये सुनकर राजा दशरत और उनकी रानिया हुए प्रसंद वेद वेदान्त और शास्त्रों का ग्यान देखते ही देखते दोनों बने बुद्धिमान और बल बात है एक दिन की तब ही अचानक हिलने लगी धरती और सामने अचानक प्रकट हुई वैंकर राक्षसी ताड़का राम इसका बद करो जब वो बड़े हुए तो उनका विवा राजा जनक की पुत्री सीता से हुआ था फिर गुरू विश्वमित्र ले गए राम को मिठिला राज जित जहां आयोजित किया गया था सीता का स्वेंबर जो यह महांशिव धनुष उठा सकेगा और प्रत्यंचा चड़ा पाएगा उसी से विवाह करेगी राजकुमारी सीता एक के बादे कई राजकुमार आए लेकिन एक भी शिव धनुष ना उठा पाए तभी गुरू विश्वमित्र का आशिरवाद लिये आये शिरी राम उठाया उन्होंने शिव धनुष प्रत्यंचा चड़ाई और कर दिये उस धनुष के दोखा लेकर सीता को अपने संग राम तुम हो विजए देवों ने पुष्प बरसाए रिशी मुनियों ने मंगला चरणगाए राजा दशरत खुश हुए देखके राम और सीता का प्यार जब राजा दशरत राम को राजा बनाने के विचार में थे कैके ही आई चेहरे पर घुस्सा लेकर महराज याद है आपने दिये थे मुझे दो वर्दान मेरा वचन मेरा अभीमान आज मैं चाहती हूँ वो दो वर्दान पहला वर्दान मेरे पुत्र भरत को मिलेगा अयोध्या का सिंगासन और दूसरा वर्दान की राम को चौदा वर्ष का वनवास मिले वचन देता हूँ कहए तुम्हारा दूसरा वर्दान पूरा होगा राम को चौदा वर्ष का वनवास मिलेगा जंगल में एक छोटी सी कुटिया बनाई राम और लक्ष्मन ने सीता ने घर को सजाया और छोटी सी कुटिया को स्वर्ग बनाया कितना सुन्दर कितना प्यारा काश ये होता हमारा स्वामी मुझे वो हिरन चाहिए बहिया ये हिरन तो सच में बहुत ही सुन्दर है लक्ष्मन तुम यहीं अपेक्षा कर सीता का ध्यान रखो आप निश्चिंध हो कर जाए लक्ष्मन मैंने कहा था ना राम पर आई है कोई बड़ी मुसीबत जाओ जाकर उनकी मदद करो फिर चले राम को लाने और सीता से बोले ये लक्ष्मन रेखा किसी को देगी नहीं अंदर आने आप इस रेखा के अंदर ही रहिए जब श्री राम वनवास में थे तब एक दिन रावन दोके से उनकी पत्नी सीता का अबारण करके उन्हें लंका ले गया कुछ देर के बाद सीता को एक आवाज आई बाहर एक बूढ़ा साधू मांग रहा था कुछ आहार भवती भेक्षाम देही भवती भेक्षाम देही और जैसे ही सीता लक्षमन रेखा के बाहर आई साधू ने अपनी असलियत दिखाई वो साधू नहीं था रावर था देखते ही देखते हो गया वो फुर्र दोनों दोड़ कर कुटिया की ओर आए पर हुए चिन्तित जब सीता को वहां ना पाए सीता फिर श्री राम ने रावन को कैसे हराया उनके पास तो कोई सुकपावो भी नहीं था राम बहुत साधारण थे पर बहुत बहादूर भी थे जब वो सीता को ढूंडते हुए निकले तो उनकी मुलाकात हनुमान, सुग्रीव और अन्यवानरों से हुई रास्ते में राम और लक्षमन को मिला एक पंडित पर वो कोई साधारण नहीं था पंडित शिरी राम ने पहचान लिया हनुमान को हनुमान? ए ए प्रभू राम शमा कीजिये मैंने आपको अपना असली रूप नहीं दिखाया कोई बात नहीं हनुमान हनुमान उनका भक्त बन गया हनुमान सुग्रीव और उनकी वानर सेना की मदद से वो सीता माता को ढूंट पाए संपाती बोला समंदर पार सोयोजन दूर रहता है रावण और हनुमान निकल पड़े लगा के सारा जोर सीता की दशा देख हनुमान हुए उदास और भारी मन से बोले जाकर सीता के पास सीता माता मैं हनुमान श्री राम चंद्र ने भेजा है मुझे ये देखिए राम की अंगूठी को देखकर विश्वास हुआ उन्हें हनुमान पर हनुमान रावण ने तो मेरा सारा चैन छीन लिया समझ में नहीं आता जीवन ने मुझे ये दुख क्यों दिया चिंता ना करे माता प्रभू राम आपको बचाने आने ही वाले हैं मूर्ख वनर तू तो गया काम से हाँ क्यों ना इसकी पूझ ही जला दू आग लगा दी जाए लेकिन रावण को क्या पता था कि उसे इसके लिए बढ़ जाएंगे लेने के देने जै श्री राम अब मजा चकाता हूं तुम लोगों को बस दिखते जाएंग अनुमांग जी ने अपनी जलती हुई पूझ से आग लगाई हर दिशा में जब पूरी लंका में शोर मच गया भागो भागो सब लेकिन लंका और उनके बीच में महा सागर था और उसे पार करने के लिए उनके पास न कोई रास्ता था न कोई जहास था फिर भी उन्होंने हार नहीं मानी अपने वानर मित्रों की सहायता से उन्होंने समुंदर में पुल बनाया पहुचते ही लंका राम ने अंगत को भेजा कि वो रावन को आखरी छेतामनी दे आएं केंतु रावन टस से मसना हुआ फिर राम ने युद्ध घोशिक कर दिया नाम है मेरा कुम्ब करण मुख लगी है मुझे सुनो नन्हे बंदरो मैं तुम सबको खा जाओंगा की कदार खुमाके कुम्ब करण के होश आये ठिकाने परंतु कुम्ब करण भी था बड़ा योध्धा उसने हनमान जी को पूरी शक्ती से दे पटका फिर प्रभू राम ने उस पर चलाया दिव्व अस्त और कुम्ब करण का कर दिया विनाश राम छोड़ूगा नहीं मैं तुम्हे राम तुम्हारे पास सो चलाने के लिए रत भी नहीं है देवताओं ने जैसे हीव भार दिया सुनहरा रत राम को ये देख बहुत गुस्सा आया राक्षसराज रामण को फिर क्या जम कर हुई लड़ाई राम रावण के युद्ध से पूरी धरती धर्राई फिर इसके बाद रामण का रत और उसके तीर राम ने दोड़ दिया गिरते ही धर्ती पर रामण ने एक बड़ा रूप लिया और फिर से राम पर हमला कर दिया राम ने रामण के दस्सिर काटने चाहे पर वो अपने प्रयास में नाकाम रहे तभी विभीशन ने राम को बताया कि वो ब्रह्मास्त्र उसकी नाभी में मारे तभी उसको जा हराया तो बच्चों तुमने देखा बुराई कितनी भी ताकतवर क्यों ना हो उसका अंत तय है जीत हमेशा धर्म और नीति की ही होती है और दशेहरे का त्योहार बुराई पर अच्चाई और अधर्म पर धर्म की जीत का प्रतीक है जो हमें हमेशा धर्म और सही रहा पर चलने की सीख देता है और इसी लिए हम हर साल तशेहरे की रूप में रावन तहन कर पुराई पे अच्छाई की जीत का जश्न मनाते हैं तो तुम लोग रामायन की ये सीख याद रखोगे? हाँ बाबा, हम सब की तरफ से आज सही को विजया तश्मी की होड़ दिश्चुकान आएं हाँ पी तशेहरा दोस्तों अरे चुक्की, ये कौन है? ये है कुटकुट, मेरी बहन, ये गोजेकपुर में रहती है कुटकुट, ये है राजु, और ये है जगु, और ये है भीनियू अरे, कुटकुट तो बिल्कुल तुम्हारे जैसे ही लगती है चुटकी थोड़ी सी तो मेरे जैसे दिखती है पीम, मैंने ना तुमाली बोचाली बाती शुनिया अच्छी तुम मिले पक्केट आश्ट भीम, भीम जगु, क्या हुआ तुम्हें इतनी जल्दी में क्यों हो? तुम्हारे पास ही आ रहत हमें, राजु और कालिया क्या हुआ राजु और कालिया को, कोई खत्रा तो नहीं हाँ, यही समझ लो, एक बूसरे के लिए खत्रा अरे जगु, पहेलिया मत बुझाओ, साफ साफ कहोना क्या हुआ राजु, जाने दू, कालिया तुम्हें छेड रहा है कालिया, मैं जरूर अपने पिताजी की तरह बहुत बड़ा सिपाई बनूगा तुमसे कई बहतर क्या कहा तुमने, मुझसे बहतर सिपाई बनोगे खुद को देखाए कभी, इत्तो सोतो है पहले अपने आपको देखो तुम कुट कुट, तुम यहीं रुको, मैं भीम और जगु को लेकर आता हूँ जल्दी अन्ना, तुट कीपी पाई है क्या, ये तो बुरा हुआ मारा, मारा, जल्दी क्या हुआ जगु राजू कहा है मुझे नहीं पता राजू कहा है मैं जीग गया, मैं जीग गया, जीग गया राजू, तुम ने देल कर दी हम नहीं खेल पाई और कालिया जीग गया कोई बात नहीं जग्गू कालिया भी तो हमारा ही दोस्त है चुटकी के घर में चोर आ गए कुट-कुट हमें बुलाने आई है चलो चलो चल्दी से बड़ी शांती लग रही है अंदर चल कर देखते हैं हां सब इतने गुसा क्यों हो क्या कुट-कुट ने कुछ किया अरे हमें गलत फैमी हो गई थी मुझे माफ कर दो भी कुट-कुट की वज़े से सबको तिकत हुई है अपनी बैन को बोलो कि जब ढंक से बोलना नहीं आता तो मुझ बंद ही रखे नहीं नहीं सब ठीक है चुटकी कालिया मेरे मदद करोगे म मुझे जंगल के रास्ती से जाना है मेरे साथ चलोगे चुटकी मैं तुम्हारी मदद जरूर करूँगा चलो यह यह क्या कर रहा है पता नहीं खुद ही से बाते कर रहा है मुझे टल लग ला है शांत रहो कुछ कुट वहाँ एक बुरा अदमी है उसका नाम तमाशीलाल है यह उसे कई बार बुरे काम करते हुए पकड़ा है और सजा पी दिलाई है यह क्या यह बच्या को बिल्लियों देख रही हो कुट-कुट ये सब तुम्हारी और तुम्हारी बेहन की वज़े से हुआ है अच्छा मेरी गलती है की कालिया वो देखो वहां से आप बहार निकल सकते हैं कुट-कुट जल्दी आओ ये जह बुलीजा रहिए रिये फिज्सता है प्सेम अगने जल्दीम है टल्या टूर्किको उस्यक्ट है वोर पिड्ले में चल्डिया चलो चलो-चलो भीम तुमागे भीम ये बच्ची बहार कैसे आई भीम पीछे देखो भीम तुम आज नहीं बचोगे यही पर रुखना तमा शिलाल महाराज के सैनिक तुम्हे अभी लेने आएंगे मुझे माव कर दो नहीं तुम पर पेकार में नाराज हो गए थी तोई बात नहीं होगी मस्ती चारो करहंगामा मचाई शो मनाई बीम संग दशेरा क्योंकि आया है खुष्यों का सवेरा चीर क्या समाज भाया था तुफा चीर गया समाज भाया था तुफा तब दुनिया को बचाने तावण को हराने आये ते बगवन शेराम बोलो बोलो जे शेराम शुरू होगी राम लीला लगीगा मस्ती का मेला अलग-अलग होंगे खेल दोस दोसे होगा मिल करेंगे मस्ती मिलके मनाई दुशेरा खुलके मनाई दुशेरा खुलके मनाई भीम संग दुशेरा मनाई भीम संग दुशेरा आया है खुशियो का सवेरा क्योंकि आया है खुशियो का सवेरा पूलो तरी गूजते कहे दुर्गमा की बूचा होगे कभी हाथी पर बिठा कर देवी मौ को शहर गुमा कर होती रहन शहरे की शुरुवार छुलू समय देह कोई साथ बनाए भीम संगत शहरा क्योंकि आया है खुश्यों का सवेरा क्योंकि आया है बटको मा में फूल लगाते है शहर को रंगीन बनाते है बम्मय गुण मुँ घर में रखते है बच्चे गुणियों साथ सजाते है देवियों की भी भूजा करे इंदी की माला जपा करे मा शक्ति करती सब समाधान दुर्गा मा करे सब का कल्यार मा लक्ष्मी दुनिया चलाए मा सरस्वती ज्यान दिलाए अलग अलग तरीकों से सभी दशर मनाते हैं बच्चे हो या बूडे सभी मौज उठाते हैं सभी मौज उठाते हैं क्यों गार्द शहरे का आया खुशिया अपने संग ले आया अब बाजेंगे मस्ति के डोल बोलें के सब मीठे बोल नए नए चमकिले कपडे पहने दोसों के संग मसे करें दरबा करें पूरी रात डाणिया खेलें अपनों के साथ नव रातरी में सब नाचते गाते मा शक्ति के नो रूब या राते मना ईय भीम संग द शेहरा आया खुशियों बरार सवेरा